प्री बेहनों और भाईयों भाणजे और भाणजीयों नमस्कार मैं रोज कोरोना की इस्थिती की समिक्षा करता हूँ नमंबर माह में पॉजेटिव केसिस लगातार बढ़ रहे हैं बिषेश कर पिछले एक सपताहसे पॉजेटिव आने वालों की संख्या निरंतर बढ़ रहे हैं एक्टिव केस भी बढ़ते जा रहे हैं बिषेश कर इंदोर में भौपाल में रोज पॉजेटिव केस मिल रहे हैं 29 नमंबर को भुपाल में नो पॉजिटिव केस आये थे, आज 30 नमंबर को चवधा पॉजिटिव केस आये हैं, इन दोर में भी पाँच आये, बाकी जगे भी छुट-पुट केस मिल रहे हैं, और हम जानते हैं, पुराना अनभव हमको बताता है, कि ये केसे फिर धीरे धीरे लगातार फैलते और बढ़ते हैं, अफरीका में जो नया वेरियंट मिला है, उसमें पूरी दुनिया को चिंतित कर दिया है, लगातार की इस दुनिया में बढ़ रहे हैं, मैं आपसे विनम्र निवेदन करना चा मास लिया है, इस्थिती सामान बनती जा रही थी, इस्थिती ना विगड़े, और हम तीसरी लहर को आने से रोक दें, इसके लिए अभी से सावधानी जरूरी है, अभी मैं देखता हूं कहीं भी, आम तोर पर मास्क नहीं लगाए जा रहे हैं, जिस संकर से हम सेकेंड दौर में गुजरे हैं, उसकी तकलिफ हैं, हम भूले नहीं हैं, हमको सावधान रहना होगा, हमको नियंतरित करने के सारे उपायों को अपनाना होगा, सरकार सतर्क है, सचेत है, मैं लगातार बैठके करके, तीसरी लहर के मुकाबले की तैयारी के निर्देश दे रहा हूं, लेकि सहयोग आपको भी करना पड़ेगा, ताकि तीसरी लहर हम आने ही ना दे, आज इस्ठिती को हम नियंतरित कर सकते हैं, और इसलिए कृप्या करके मास्क जरूर लगाएं, मैं सबसे अपील करता हूं, भाई, वहन, बेटे, बेटी, कहीं भी निकले मास्क जरूर लगाएं, य क्या था समभभ भीड से बचे दूरी बनाएं, हाथ स्वच्छ रखें, और हाँ रोज हम टेस्ट करना चाहते हैं, कई वह लोग टेस्ट कराने से इंकार करते हैं, किर्प्या कोविट की टेस्ट को जरूर करवाएं, तो उसी से तो हमको पता चलेगा अगर पॉजिटिव के बढ़ेंगे तो, और जो लोग पॉजिटिव निकल रहे हैं, उनको आईसोलेट करना होगा, आईसोलेशन में रखना पड़ेगा, उस घर को कंटेन किया जाएगा, इस में सही होग करें, सेकेंड डोज जरूर लगवाएं, मैं फिर अपील करता हूं सेकेंड डोज, हमारी स पुरक्षा के लिए अतियंत आवसक है, जरूरी है, मैं सभी धर्म गुरूओं से, जन पृतिनियों से, राज नेतिक दलों के कारी करता हूं से, समासे भी संग्ठनों से, नौजवानों से, बेटे-बेटियों से, विद्धार्थियों से अपील करता हूं, कि आपका सहयोग तीसरी लहर को रोकने के लिए अतियंत आवसक है, अभी साबधानी के तौर पर, हमने स्कूलों में जाने वाले बच्चों की संख्या 50 प्रिस्ट कर दिये, एक दिन में केबल 50% जाएंगे, ताकि दूरी बना के रख सके, और वो भी माता, पिता की पालकों की अनुमती लेक अस्पतालों में आवसक तयारी रहे, आखिजन प्लांट, दबाईयां, कंसंट्रेटर, इंजेक्शन, वो सारी तयारी हम कर रहे हैं, लेकिन है भगवान, इसकी जरूरत ना पड़े, लेकिन आप से भी प्रार्थ ना है, आप आवसक सहयोग जरूर करें, सुरक्षा से ही हम बच सकते हैं, सावधानी अगर रखेंगे तो वो सावधानी ही हमारी सुरक्षा है, और वही हमें बचाएगी, कल मतलब एक दिसंबर को, सवेरे दस बजे, मैं क्राइसिस मेनिजमेंट कमेंटियों के साथ समबाद कर रहा हूं, बाच्चीत कर रहा हूं, उनको भी संबोधि करूँगा, और उनसे भी अपील करूँगा, कि हम अभी से तीसरी लहर ना आने देने के लिए, कमर कसलें, जिले की क्राइसिस मेनिजमेंट कमेटी, बिलाग की क्राइसिस मेनिजमेंट कमेटी, और पंचाद की क्राइसिस मेनिजमेंट कमेटी, बाट की क्राइसिस मेनिजमे कमेंटी अभी से सक्री होके इस्थितियों पर नजर रखें मास्क के लिए हम आग्रे बढ़ाएं और हर तरह की साफधानी रखें मुझे पूरा विश्वा से आप सब के सहयोग से मद्ध प्रदेश को हम तीसरी लहर के संकट से बचा लेंगे बहुत बहुत धन्यवाद